दोस्तों, Part Time Money की लेटेस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करिए Part Time Money को और बेल आइकन को प्रेस करिए।
हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल Part Time Money में। फ्रेंड्स, मैं आज फिर से एक बार Bitcoin के बारे में बात करने वाला हूं। Bitcoin को लेकर अभी इंडिया में क्या चल रहा है, क्या आने वाले टाइम में हो सकता है। फ्रेंड्स, अभी कुछ दिन पहले ही हमारा बजट आया है और उसमें Bitcoin को लेके वित्त मंत्री ने कुछ कहा था और उसके बाद मीडिया वालों ने गलत तरीके से उसे दिखाया। और अभी एक और इंटरव्यू आया है CNBC का, जिसमें जो कि चेयरमैन है Bitcoin कमेटी के, जो इंडिया में इसके ऊपर सारा कुछ डिसीजन लेंगे, सुशील चंद्रा, उन्होंने इंटरव्यू में कहा है कि वो इस पे टैक्स लगाने की प्लानिंग कर रहे हैं। मेरे अकॉर्डिंग अगर किसी भी चीज़ पे टैक्स लिया जाता है तो वो इलीगल कैसे हो सकती है या वो चीज़ इंडिया में बैन कैसे हो सकती है। उन्होंने इंटरव्यू में ये भी कहा है कि वो इस फाइनेंशियल ईयर में इसके ऊपर डिसीजन ले लेंगे। फ्रेंड्स, अभी मैं उनकी आपको एक रिपोर्ट भी दिखाता हूँ CNBC की, और उसके बाद लास्ट में मैं वो वीडियो भी दिखाऊंगा आपको। तो फ्रेंड्स, चलिए पहले चलते हैं CNBC की वेबसाइट पे। फ्रेंड्स, ये देखिए, ये CNBC की वेबसाइट है, क्रिप्टो करेंसी पर एक्शन की तैयारी। तो फ्रेंड्स, थोड़ा नीचे चलते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये देखिए, सरकार क्रिप्टो करेंसी से होने वाली कमाई पर टैक्स लगाएगी। टैक्स लगेगा तो ये इलीगल नहीं हो सकती। CBDT के चेयरमैन सुशील चंद्रा ने CNBC आवाज से खास बातचीत में बताया कि देश में करीब 4 लाख लोग क्रिप्टो करेंसी में निवेश कर रहे हैं। सुशील चंद्रा Bitcoin कमेटी के CBDT के चेयरमैन हैं और इन्होंने ही CNBC आवाज से इंटरव्यू में कहा है कि इस टाइम इंडिया में 4 लाख लोग जो KYC submit करके ट्रेडिंग कर रहे हैं। और इस पे क्रिप्टो करेंसी जुड़े एक्सचेंजों में की सर्विस से पता चला है कि अब निवेश में होने वाले फायदे पर LTGC tax देना पड़ेगा। LTGC का मतलब है long term capital gain tax, ये आपको देना पड़ेगा। और फ्रेंड्स, इसमें काले धन की बात पता चली है कि क्रिप्टो करेंसी में 100 करोड़ के काले धन के निवेश का पता चला है। इन निवेशों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, Bitcoin से मुनाफे पर टैक्स लगाकर सरकार अपनी कमाई की तो सोच रही है, साथ ही वो इसे रेगुलेट करने की भी योजना बना रही है। फ्रेंड्स, ये वाली लाइन ध्यान से पढ़े कि Bitcoin पर टैक्स लगाकर सरकार कमाई की तो सोच ही रही है और वो उसको रेगुलेट भी करेगी। फ्रेंड्स, ऑब्वियस सी बात है, अगर वो किसी चीज़ से टैक्स लेंगे तो वो उसको रेगुलेट करना पड़ेगा, वो बैन करके उसको उस पर टैक्स नहीं ले सकते। ठीक है फ्रेंड्स, बजट के बाद ओपन हाउस में आर्थिक मामलों के सचिव सुभाष चंद्रा गर्ग ने बताया कि इस पर काम चल रहा है। सरकार को डर है कि नोटबंदी के बाद लोगों ने इसमें अपनी ब्लैक मनी का इस्तेमाल कर रहे हैं। ये अच्छी न्यूज़ है कि सरकार अगर इस पर टैक्स लेती है तो वो उसको रेगुलेट भी करेगी। फ्रेंड्स, इसकी पूरी न्यूज़ देखने के लिए आप ये CNBC का और सुशील चंद्रा जी का इंटरव्यू देखिए। एंड फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ उन्हें लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you friends, thank you, thank you very much.
उधर सरकार क्रिप्टो करेंसी से होने वाली कमाई पर टैक्स लगाएगी। CBDT के चेयरमैन सुशील चंद्रा ने हमसे खास बातचीत में यह जानकारी दी। उन्होंने कहा कि देश में करीब 4 लाख लोग क्रिप्टो करेंसी में निवेश कर रहे हैं।
जितने भी एक्सचेंजेस में क्रिप्टो करेंसी का वर्क चल रहा था उसको हमने सर्वे किए and we have found that something around 4 lakh persons have invested into this bitcoins and cryptocurrency.
Through legal route. Legal route मतलब कि KYC है, सब कुछ है, टैक्स दे रहा है।
No, some person नहीं, लोग we could track those person, हम उन लोगों तक पहुंच पा रहे हैं, उनको नोटिस भी दे रहे हैं जिनका कि अगर रुपया सही तरह से नहीं इन्वेस्ट किया गया है या जो अनडिस्क्लोज्ड इनकम से है वो जो निवेश किया गया है वो भी टैक्स किया जाएगा और जो उसको फ़ायदा हुआ है वो कैपिटल गेन के तौर पर टैक्स किया जाएगा।
हाँ। तो इस पूरे सर्वे में या रिसर्च में आपको कहीं दिखा भी कि ब्लैक मनी का एक जरिया बनता जा रहा है?
कुछ लोगों को कुछ जगह हमने पाया ये, जैसे कि अभी हम लोगों ने किया है सर्वे, तो we found something around 100 crore investment has been done which is not from the disclosed sources.
अच्छा।
So we are taking actions against that.
तो साफ है, सरकार Bitcoin से होने वाली कमाई पर टैक्स वसूलेगी और Bitcoin से मुनाफे पर टैक्स लगाकर सरकार अपनी कमाई की तो सोच ही रही है, साथ ही वो इसे रेगुलेट करने की भी योजना बना रही है। बजट के बाद ओपन हाउस में आर्थिक मामलों के सचिव सुभाष चंद्र गर्ग ने बताया कि इस पर काम चल रहा है। सरकार को डर है कि नोटबंदी के बाद लोग इसमें अपनी ब्लैक मनी का इस्तेमाल कर रहे हैं।